एक तरफ कहते हैं इनकाउंटर हो रहा है, एक तरफ कहते हैं पुलिस का इकबाल कमजोर है। जनाब, मैंने बताया सपा के शासनकाल में सौ से अधिक घटनाएं हुई पुलिस पे हमले की, बारह लोग मारे गए पुलिस के द्वारा। और अभी इन्होंने एक बात बोली कि मुख्तार अंसारी जेल में थे। नाविका जी, इससे मुझे जानते क्या याद आता है, मतलब मैं तुलना नहीं कर रहा हूं, मगर एक घटना याद आती है। जब लालू प्रसाद यादव जी पहली बार जेल गए तो उनसे पूछा गया अब आप जेल जा रहे हैं तो राज कैसे चलेगा, तो कहते हम जलवे से राज करेंगे। तो वो वैसे ही मुझे याद आता है, भैया ये जलवे में थे कि जलवे में थे? जेल में जिस जलवाए जलाल के साथ थे। आचार्य जी, आप कितना पर्दा डालने का प्रयास करें, ये किसी के ऊपर पर्दा नहीं पड़ने वाला है। इसीलिए हमें पता है, मैंने ये नहीं कहा कि priyanka gandhi जी अपराधियों के यहां जाती हैं, अपराध के आरोपियों के यहां जाती हैं, और priyanka gandhi नहीं जाती हैं, आपके तमाम नेता जाते हैं, दिग्विजय सिंह जाते हैं, आजमगढ़ के संजरपुर में जाते हैं, आतंकवाद के आरोपियों घर जाके सिजदा करते हैं। ये तो सब आप लोगों की फितरत है। आपके जमाने में तो इकबाल कितना बुलंद था, सबको पता है। किस जमाने में? अरे एक जमाने में तो आप दो में से एक आरोप आज विड्रॉ कर लीजिए, या तो आप कहिए कि जो पुलिस जिस सिंह से आप कहते हैं कि ठोक तंत्र बना रखा है लोकतंत्र को, यह शब्द आप लोगों का है ना, और या फिर ये विड्रॉ कर लीजिए कि साहब इकबाल कमजोर है। अब दो में से एक चीज विड्रॉ कर लीजिए, मैं उत्तर दे दूं, ये दोनों एक साथ हो ही नहीं सकते ना।
sudhanshu trivedi जी अभी बात करेंगे तो जवाब देंगे मेरी बात का, तो वो इसको इधर उधर भटकाएंगे। मेरी बात का सीधा जवाब दीजिएगा। जेल में घुस करके मर्डर हो जाता है, ये कहाँ का लॉ एंड ऑर्डर है? आप एक इंस्पेक्टर को मार दिया जाता है, ये कहाँ का लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल है? तो धमक कहाँ है? पुलिस को दौड़ा दौड़ा के मारा जाता है। तो इसकी जिम्मेदारी जितना विपक्ष की है, ये बात ठीक है कि समाजवादी पार्टी का जो विधायक है उसका जो एक्ट है वो गलत है, मैं उसके खिलाफ हूं, लेकिन पुलिस का इकबाल बुलंद रखना, सरकार की धमक पैदा होना, इसके ये तो सरकार का काम है, ये तो हमारा काम नहीं है।
पुलिस का इकबाल कम हुआ है योगी आदित्यनाथ के दौर में, ऐसा ऐसा प्रहार किया है कांग्रेस ने आप पर। जवाब दीजिए सुधांशु जी।
नाविका जी, acharya pramod krishnam priyanka gandhi जी के राजनीतिक सलाहकार भी हैं, तो मैं आचार्य जी से कहूंगा, अगर आपकी बात में रत्ती भर भी सच्चाई है तो priyanka gandhi जी काहे उन आरोपियों के घर घर जाकर आंसू बहा रही थी कि पुलिस पकड़ पकड़ कर इनकाउंटर कर रही है, इसको तो पुलिसिया राज में तब्दील कर दिया गया है। यद्यपि वो सब अपराधी और आरोपी थे, वो आप लोगों की खैर एक सहज आदत है जाकर करना। तो अब दो में से एक चीज विड्रॉ कर लीजिए, या तो प्रियंका जी से कहिए वो माफी मांग लें कि उन्होंने जो ये कहा था वो गलत था, या फिर आप इस बात से विड्रॉ कर लीजिए इकबाल की बात। जहां तक घटनाओं की आपने बात कही, सरकार ने पूरी संवेदनशीलता, सक्रियता के साथ उन पे तत्काल प्रभावी कार्रवाई की। और आचार्य जी, इकबाल का तो उदाहरण जानते क्या है कि मुख्तार अंसारी पे केस उत्तर प्रदेश में दर्ज थे, और वो जाकर कहाँ बैठ गए थे? जाके पंजाब में, आपके दौरे हुकूमत में तबीयत नाशाज हो गई थी, तो वहाँ पर आपके दामने रहमत में वो जलवा अफरोज हो रहे थे, या यूँ कहें कि पंजाब की कांग्रेस सरकार के स्नेहपूर्ण सानिध्य में वह स्वास्थ्य लाभ करने के लिए पंजाब चले गए थे। यह इकबाल नहीं था तो क्या था मान्यवर, बता दीजिए। अब माफियाओं की 1886 करोड़ रुपए की संपत्तियाँ जब्त की गई हैं, आप लोगों के शासनकाल में एक करोड़ की भी संपत्ति जब्त की गई हो तो बता दीजिए। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, जहाँ तक इकबाल की बात है, आप दो में से एक आरोप विड्रॉ कर लें तो हम जवाब दे देंगे। एक तरफ आप कहते हैं साहब पुलिस तो बहुत प्रताड़ित करती है, जिसकी वजह से मुख्तार अंसारी जैसे लोगों को भाग भाग के वहाँ जाना पड़ता है, बाकी सब जेल में दिखाई पड़ते हैं। आप ही लोग कहते हैं कि साहब योगी जी ने तो वो माहौल बना दिया है कि माफिया या तो अंदर होगा या ऊपर होगा। यह आप लोगों का आरोप था, यह वाक्य हमारा नहीं है। और दूसरी तरफ अब मैं एक और बात भी कह देना चाहता हूँ जो सुधीर भदौरिया जी ने बोला था, आज बाबा साहब का परिनिर्वाण, परिनिर्वाण दिवस है। परिनिर्वाण शब्द की उत्पत्ति वहाँ से है कि भगवान बुद्ध ने जब अपने प्राण त्यागे थे तो उसे महापरिनिर्वाण कहते हैं, जब वो निकले थे तो महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। मैं कहना चाहता हूँ बाबा साहब ने भगवान बुद्ध को अपना आराध्य माना था और भगवान बुद्ध की संसार की सबसे बड़ी प्रतिमा आज से 20 साल पहले अफगानिस्तान के बामियान में तालिबान ने तोड़ी थी और समाजवादी पार्टी के नेता खुलेआम शफीकुर रहमान बर्क जैसे नेता आकर तालिबान का समर्थन करते हैं। तो इन लोगों के मन में सिर्फ अपराध तक सीमित नहीं है, ये तो आतंकवाद के भी पक्ष में है और बाबा साहब के भगवान की मूर्तियाँ तोड़ने वालों के साथ जुड़ने में गर्व का अनुभव करते हैं। इसलिए इनके आने पे हालात क्या होंगे इसको आप समझ सकते हैं कि मामला सिर्फ मामूली अपराध तक नहीं सीमित रहेगा, पुलिस वालों के साथ हाथापाई करने तक सीमित नहीं रहेगा, गोली तक सीमित नहीं रहेगा। इन लोग, ये तो वो लोग हैं जिन्होंने उत्तर प्रदेश की अदालतों में, जिसमें वाराणसी, लखनऊ और तत्कालीन फैजाबाद यानी आज के अयोध्या की अदालतों में आतंकवाद के आरोपियों से केस विड्रॉ कर लिए थे, तो मामला तो धमाकों तक पहुंचेगा।
तो दोस्तों, अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी है तो वीडियो ज़रूर थोड़ी बहुत आपको अच्छी लगी होगी, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और ऐसे ही वीडियो अगर आप और देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।